हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर हाजिर हूं एक लंबे ब्रेक के बाद। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। और हमारी आज की वीडियो है क्यों हो रही है रेड PFI के ठिकानों पर और क्या है PFI का इतिहास। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं हम अपनी वीडियो में। जो NIA है उसने अलग अलग लोकेशंस पे जो PFI के ऑफिसेज हैं या इनके एसोसिएट्स हैं, इनके लीडर्स हैं केरला में, वहाँ पे रेड स्टार्ट कर दी है दोबारा से। जो NIA है वो टेरर फंडिंग मामले में PFI पर शिकंजा कस रही है और जो छापेमारी हो रही है इसको प्रतिबंधित जो कार्यकर्ता थे उनके ठिकानों पर रेड की जा रही है। जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है इसने बहुत बड़ी सर्च ऑपरेशन स्टार्ट किया है थर्सडे को, और जितने भी इसके जितने भी बैंड हैं PFI के लीडर्स उनके ठिकानों पे हो रही है, क्योंकि NIA को पता चला है कि ये जो आउटफिट है दोबारा किसी दूसरे नाम से रीग्रुप हो रही है और अपनी एक अलग से कोई ऑर्गेनाइजेशन या एक एसोसिएट्स मिलकर स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें पुनर्जीवित करने का प्रयास किया जा रहा है। जो ये कट्टरपंथी संगठन है, देश भर में अलग अलग जो भी गतिविधियां हुई हैं उसमें इसकी कहीं ना कहीं इंक्लूजन मिली है। जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसने पहले कहा था कि जितनी भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ या जितने भी ब्रूटल मर्डर्स हुए हैं वो PFI के कार्डर्स ने किए हैं, और जो उनका ऑब्जेक्टिव, जो उनका उद्देश्य रहा है वो रहा है कि जो पब्लिक पीस है और ट्रैंक्विलिटी है उसको डिस्टर्ब किया जाए और जो लोगों के जो पब्लिक माइंड है उनके दिमाग में एक टेरर का एक भावना, एक टेरर का उनके दिमाग में बिठाया जाए। दोस्तों, जो भी ये रेड की गई हैं वे NIA ने वहाँ की जो स्टेट पुलिस है उसके साथ मिलकर जो भी इनपुट्स इनको मिले थे कि जितने भी PFI के कार्डर्स हैं वो इन्वॉल्वमेंट उनकी बहुत सारी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ या मर्डर्स में रहा है। उन्होंने बहुत सारे लोगों का जो भी मर्डर हुआ है 2018, 17, 21 बहुत टाइम से जो इतने भी मर्डर हो रहे हैं सदर्न स्टेट्स में, स्पेशली केरला, तमिलनाडु और कर्नाटका में, जो भी लोग हैं ये नाम इनके सामने हैं आपके। संजीत हुए जो केरला से हैं, वी रामालिंगम हुए तमिलनाडु से, नंदू केरला से, अभिमन्यु केरला से, बिबिन केरला से, शरत कर्नाटका से, आर रुदेश कर्नाटका से, प्रवीण पुयारू कर्नाटका से, शशि कुमार तमिलनाडु से। तो जितने भी इन लोगों के मर्डर हुए हैं या और भी कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ मिली हैं उनमें इसका PFI के जितने भी कार्डर्स हैं उनका कहीं ना कहीं इन्वॉल्व मिला है और वो एक्यूज्ड पाए गए हैं। तो जो बैन हुआ है PFI पे, जो popularfrontofIndia है, उसको पहले गवर्नमेंट ने सितंबर में एक अनलॉफुल एसोसिएशन डिक्लेयर कर दिया था under unlawful activities prevention act UAPA के अंडर।
जो UAPA है वो डिफाइन करता है कि इस एसोसिएशन का जो ऑब्जेक्ट, जो एक्टिविटीज़ हैं वो पनिशेबल हैं under section 153A and 153B of the Indian Penal Code, जो कि है एक एनमिटी प्रमोट करने के जो ग्रुप्स हैं इनका जो है नेशनल इंटीग्रेशन को तोड़ने के लिए और जो ग्रुप्स हैं उनके बीच में एक एनमिटी, एक दुश्मनी की भावना पैदा करने के लिए जो इसकी एक्टिविटीज़ हैं उसको देखते हुए इसको अनलॉफुल एसोसिएशन डिक्लेयर किया गया है। जो PFI है इसको क्यों और किस लिए बैन किया गया है? क्योंकि जो गवर्नमेंट है उसने इसको बैन किया गया है क्योंकि ये कंट्रोवर्शियल मुस्लिम ग्रुप रहा है काफ़ी लंबे टाइम से। जो है PFI के मेंबर्स ने जब ये बैन किया गया उसके बाद हड़ताल हुई, हड़ताल होने के बाद बहुत सारी वायलेंस हुई पूरे स्टेट में, सदर्न स्टेट्स में। तो उसमें केरला हाई कोर्ट ने स्पेशली केरला में कि डायरेक्ट किया था कि स्टेट गवर्नमेंट को कि जितना भी डैमेज हुआ है पब्लिक प्रॉपर्टी का उसको रिकवर किया जाए, जो भी इसके ऑफिस बेयरर हैं या जो भी एक्यूज्ड मिलते हैं इन केसों में उनसे पब्लिक प्रॉपर्टी का डैमेज रिकवर किया जाए। जो बैन हुआ है इसके बारे में जो गवर्नमेंट है इसने PFI को बैन किया है और जितने भी इसके एसोसिएट ग्रुप्स हैं जो भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में पाए गए हैं और जो भी इंडिया की या हमारे देश की इंटीग्रिटी, सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी के लिए खतरा है या ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं अनलॉफुल, तो उसके अंडर इसको बैन किया गया है। और जो ये ग्रुप है इसके जो लिंक है वो ऐसे इस्लामिस्ट ग्रुप से मिले हैं जिनको गवर्नमेंट ऑलरेडी बैन कर चुकी है, जो या तो इंडिया में कहीं ना कहीं ऑपरेट कर रहे हैं या बाहर किसी देश से ऑपरेट कर रहे हैं, जैसे कि SIMI, Students Islamic Movement of India, Jamaat ul Mujahideen Bangladesh, या इसके जो लिंक है वो दाइश यानी कि इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक और एंड सीरिया से भी, ISIS से भी पाए गए हैं। जो PFI है जो इसके एसोसिएट्स हैं उनकी एफिलिएशंस और जो इनके फ्रंट्स हैं वो ऑपरेट करते हैं कि हम socio economic, educational and political organisation की तरीके से काम करते हैं। जो इन्होंने बताया है अपनी साइट पे या अपनी जो इनका मिशन है, जो इनके एसोसिएट्स या affiliates बोलते हैं कि हम तो सोशियो इकोनॉमिक और एजुकेशनल या पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, हम ऐसा कोई काम नहीं कर रहे हैं। बट ये पाया गया है कि जो इनका सीक्रेट एजेंडा है, मतलब कि ये बताते कुछ और है और कर कुछ और रहे हैं, जो इनका सीक्रेट एजेंडा है वो है कि एक रेडिकलाइज करना particular section of the society, ताकि जो हमारी डेमोक्रेसी है उसको अंडरमाइन किया जा सके। ये किसने बोला है? मिनिस्ट्री ने। मिनिस्ट्री की स्टेटमेंट में ये चीज़ आई और उन्होंने ट्वीट भी किया था।
एक रिपोर्ट बताती है कि कम से कम इसके 250 पीपल इस ऑर्गेनाइजेशन, इस ग्रुप के अरेस्ट किए गए हैं। जब जो सितंबर में Raid हुई थी उसमें बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया है। और जो ये सर्च हुई थी, मतलब कि जिसको भी जो इंडिया की हमारी एंटी टेरर एजेंसी है, जिसको हम नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी बोलते हैं, और हमारी जो EnforcementDirectorate है जो फाइनेंशियल क्राइम से रिलेटेड केसेस देखती है या उसके जो फाइट करती है, तो इन दोनों बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस ने सर्च की थी और बहुत सारी चीज़ों को सीज किया था। क्योंकि जब इन्होंने सीज किया था उसमें बहुत सारे तो documents थे जिसमें पता चलता है कि जो इनकी एक्टिविटीज़ हैं, कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें, प्रोपेगेंडा या कोई एजेंडा क्या चल रहा है। बहुत सारा कैश मिला था, क्योंकि और वो तो ऑब्वियस है कि अगर कोई एक्टिविटी चल रही है तो उसके लिए पैसे की भी ज़रूरत होगी, कहीं ना कहीं से इसकी फंडिंग भी हो रही होगी फ्रॉम इनसाइड और आउटसाइड। और बहुत तरीके के इनके पास से शार्प एज्ड Weapons भी मिले थे और ऐसी डिवाइसेस भी मिली हैं जिसमें बहुत सारा रिकॉर्ड होगा, उसमें गवर्नमेंट ने अपने कब्जे में अपने आप सीज कर दिया है। बट जो PFI है वो ये बोलता है, जो popularfrontofIndia है वो ये बोलता है कि जितने भी ये एक्शन हो रहे हैं ये एक तरीके से WitchHunting है, यानी कि हमें टारगेट किया जा रहा है और जितने भी ये एक्यूज्ड हैं या जितने भी हम पे जो एक है वो सारे के सारे एक बेसलेस हैं और एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया जा रहा है सरकार या NIA के द्वारा कि एक टेरर का एटमॉस्फेयर क्रिएट किया जाने की कोशिश की जा रही है। PFI क्या है? जो PFI है उसको फॉर्म किया गया था 2006 में, और जो PFI है वो खुद को एक तरीके से डिस्क्राइब करती है एक नॉन गवर्नमेंटल सोशल ऑर्गेनाइजेशन, जिसका और ऑब्जेक्टिव है जो भी हमारे देश के जो तबका गरीब है या डिसएडवांटेज पीपल हैं हमारे देश के, उनके लिए ये काम करते हैं और जो ऑपरेशन और जो एक्सप्लोइटेशन किया जा रहा है उसको ये अपोज करते हैं या उसके खिलाफ है। ये उसके लिए जो इनका ऑब्जेक्टिव है वो ये है। PFI कब एग्जिस्टेंस में आई थी? जो PFI है वो एग्जिस्टेंस में आई थी जब NationalDevelopmentFront, एक जो एक कंट्रोवर्शियल ऑर्गेनाइजेशन थी जिसको एस्टेब्लिश केरला में किया गया था, जब बाबरी मॉस्क को डिमोलिश किया गया था 1992 में, उसके बाद इसका फॉर्मेशन हुआ था और इसमें बहुत सारी मर्जर और बहुत सारी चीज़ें हुई थी साउथ में। तो बहुत कुछ सालों के बाद एक इसका जो बेस है वो बढ़ता चला गया और बहुत सारी चीज़ें इसमें मर्ज होती चली गई। अब इसमें बहुत सारी इसकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो एट प्रेजेंट जो PFI है इसका एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो प्रेजेंस है, जो इसका जो बेस है वो केरला और कर्नाटका में है और भी स्टेट्स में है, लगभग 20 स्टेट्स, 20 से भी ज़्यादा स्टेट्स में ये एक्टिव है। पर जो इसके कार्डर्स हैं वो हज़ारों में है, पर जो इसका स्ट्रॉन्ग बेस है वो है केरला एंड कर्नाटका में।
PFI इतनी कंट्रोवर्शियल क्यों है? क्योंकि जो इसका मिशन स्टेटमेंट है इसकी वेबसाइट पे, वो ये क्लेम करता है कि PFI एक ऐसी सोसाइटी बनाना चाहती है जो कि इगैलिटेरियन हो, जहाँ पे सबको फ्रीडम मिले, जस्टिस मिले और एक सिक्योरिटी की सेंस, यानी कि एक सिक्योरिटी की सेंस प्रिवेल करे, जहाँ पे लोग सिक्योर फील करें अपने आप को। ये कहती है कि हम जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं उनको चेंज करना चाहते हैं, क्योंकि जो दलित और जो ट्राइबल और जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको उनके राइट्स मिल सकें, ताकि उनके लाइफ अच्छी और बेहतर हो सके। तो गवर्नमेंट ने बहुत सारे जो चार्जेस हैं इस ग्रुप और इसके जो ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके खिलाफ जो लगाए हैं, उनमें से जो चार्जेस हैं वो हैं जैसे कि सेडिशन, ऐसी creating enmity between different sections of the society, और ऐसे स्टेप्स लेना कि इंडिया को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है। कि जो भी गवर्नमेंट ने चार्जेस फ्रेम किए हैं वो इन सेक्शंस या इन चीज़ों से जुड़े हुए हैं, जितने भी जो चार्जेस हैं सरकार ने जो बताए हैं। जो PFI है, जो सबसे पहले जो पिक्चर में या जो हाईलाइट या लाइमलाइट में जब आया था, ये 2010 में आया था। तब एक कॉलेज प्रोफेसर थे केरला के, उन पे अटैक किया गया था। जो ये असोल्ट किया गया था, ये मुस्लिम ग्रुप्स ने बताया है कि ये अटैक इसलिए किया गया था क्योंकि जो ये प्रोफेसर थे इन्होंने डेरोगेटरी क्वेश्चंस पूछे थे जो प्रोफेट मोहम्मद हैं। एग्ज़ाम जो भी एग्ज़ाम होते थे उनमें इन्होंने डेरोगेटरी क्वेश्चंस पूछे थे प्रोफेट मोहम्मद के खिलाफ। तो उससे लोगों के सेंटिमेंट्स हर्ट हुए या लोगों ने और कुछ लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया और लोगों को भड़काया। तो बहुत सारे जो इसके मेंबर्स हैं उनको कोर्ट ने कन्विक्ट भी किया इस अटैक के बाद। तो PFI पर जो PFI है उसने इन लोगों से दूरियां बना ली थी और जो भी एक्यूज थे इस केस में उनसे इन्होंने दूरियां बना ली थी कि ये हमारा और इनका कोई रिलेशन नहीं है, हम इनसे दूर हैं। तो पर जो रिसेंटली जो ये ग्रुप है इसके लिंक, जो अभी रिसेंटली एक केस हुआ था राजस्थान में जून में, जहाँ पर एक हिंदू आदमी का जो एक उसका दिन दहाड़े उसके सिर को काट दिया गया था, उसको बीहेड कर दिया गया था। तो इस जो इसके ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उनका लिंक इस बिहेडिंग वाले जो ये केस हुआ था इससे भी इसके लिंक पाए गए हैं। अभी कुछ महीने पहले पुलिस ने जो ईस्टर्न बिहार है वहाँ पे ये क्लेम किया है कि ये ग्रुप ने एक डॉक्यूमेंट सर्कुलेट किया था जिसमें ये एक इंडिया को इस्लामिक नेशन बनाना चाहते हैं, बट बाद में PFI ने मना कर दिया कि जितनी भी ये एलिगेशन हम पे लगाई गई हैं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, वो डॉक्यूमेंट जिसका नाम India 2047 towards rule of Islamic India है, वो एक फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट है, वो हमने सर्कुलेट नहीं किया गया है, वो एक फोर्ज्ड है, हमने नहीं उससे कोई मतलब इनका कोई कनेक्शन नहीं है उससे। बट एक जो मेन एलिगेशन PFI के अगेंस्ट जो लगती है बार बार, वो है इनके कनेक्शंस, क्योंकि इनके जो कनेक्शंस हैं वो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ हैं जो गवर्नमेंट ने पहले बैन कर दिए गए हैं, क्योंकि उनकी एक्टिविटीज़ ऐसी थी कि उनको गवर्नमेंट ने बैन करना पड़ा। जैसे कि SIMI को 2001 में गवर्नमेंट ने बैन कर दिया था, इंडियन मुजाहिदीन को भी, और भी बहुत सारे जो भी मिलिटेंट ग्रुप्स हैं इनको बैन कर दिया है। बट इनके बार बार ये चीज़ें सामने आती रही हैं कि इनके लिंक इनसे हैं। पर जो पॉपुलैरिटी है PFI की वो कैसे बढ़ी और कब बढ़ी, क्योंकि जो PFI के लीडर्स हैं उनको मीडिया अटेंशन इसलिए मिलती है कि जो वो अपनी स्पीच देते हैं वो बहुत ही प्रोवोकेटिव होती हैं। क्योंकि ये जो ग्रुप है ये क्लेम करता है कि इसका बहुत बड़ा लार्जर सपोर्टर बेस है, बट इसको जो देखा जाए इसने जो भी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की है इलेक्शंस में, वहाँ पे इसको सक्सेस नहीं मिली है, क्योंकि जो इसका पॉलिटिकल पार्टी है इसकी वो है socialist democratic party of India SDPI। इसने पार्टिसिपेट किया है लोकल इलेक्शंस में केरला में, बट इसको वहाँ पे सक्सेस नहीं मिली और ना ही इसको कोई पार्लियामेंट्री सीट अभी तक मिली है। जो PFI है, लोगों का ये मानना है कि जो जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं वो ये बताते हैं कि जो PFI है ये इसका एक सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल और सोशल फोर्स नहीं है ये इंडिया में, क्योंकि इसकी जो इन्फ्लुएंस है वो सिर्फ केरला और कुछ सदर्न स्टेट्स में ही लिमिटेड है। जो इंडिया के बाकी मुसलमान हैं, जो मुस्लिम्स हैं बाकी, वो इसकी एग्जिस्टेंस को नहीं मानते हैं, इसकी एग्जिस्टेंस का उनको पता भी नहीं है। तो जो इस साल के स्टार्टिंग में कर्नाटका गवर्नमेंट ने बताया था कि PFI जो एक्यूज्ड है एक तरीके से, क्योंकि एक पीछे केस हुआ था स्कूल में ड्रेस कोड से रिलेटेड, जिसमें हिजाब को बैन किया गया था कि फीमेल स्टूडेंट्स हिजाब को नहीं पहनेंगे स्कूल में, क्योंकि स्कूल का ड्रेस कोड कुछ और है, तो इसलिए। बट जो PFI ने एक ऐसा माहौल, ऐसी प्रोटेस्ट क्रिएट की थी, ऐसा लोगों को भड़काया था कि जिससे ये प्रोटेस्ट एक बहुत बड़ी रूप ले गई थी पूरे इसका इंडिया में और बाहर के कंट्रीज में बहुत ही फैलाई थी। ये जो ऑब्जर्वर्स हैं वो ये बताते हैं कि जो इसकी स्टूडेंट और जो वुमेन विंग है PFI की, इसकी स्टूडेंट विंग है CampusFrontOfIndia और वुमेन विंग है इसकी NationalWomensFront, वो उन्होंने बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था। जो ये हिजाब के डेमोन्स्ट्रेशंस या प्रोटेस्ट हुई थी उनमें इन्होंने बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था। Thank you friends, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you friends, thank you so much.